Hello friends, welcome to our channel. Friends, आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं ordinal numbers from first to ten. एक से दस तक हम क्या पढ़ेंगे? ऑर्डिनल नंबर। पर ऑर्डिनल नंबर्स पढ़ने से पहले हमें ये तो पता होना चाहिए कि ऑर्डिनल नंबर्स क्या होते हैं। ऑर्डिनल का मतलब होता है क्रमवाचक और नंबर्स का मतलब होता है संख्या, यानी क्रमवाचक संख्या को क्या बोलते हैं? ऑर्डिनल नंबर्स। अब क्रमवाचक संख्या क्या होती है? क्रमवाचक संख्या वह संख्या होती है जिससे हम चीज़ों को क्रम में गिनते हैं। जैसे कोई चीज़ क्या हो गई, पहली हो गई, पहला हो गया, दूसरा, जैसे मान लो ये एक चीज़ रखी है, उसके बाद ये दूसरी रखी है, ये तीसरी रखी है, तो गिनेंगे तो क्या वो गिनेंगे इसको, इसको गिनेंगे पहला, दूसरा, तीसरा। ये तीसरा क्यों है? क्योंकि ये क्रम में इस पहले ये आएगा, फिर दूसरा ये आएगा, ये तीसरा है। तो इस चीज़ में जब इस ऑर्डर में, इस क्रम में जब चीज़ों को गिनते हैं और उनको क्या होता है, जैसे पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा करके, तो उन, उनको क्या बोलते हैं? ऑर्डिनल नंबर्स। यानी ऑर्डिनल नंबर्स का मतलब होता है क्रमवाचक संख्या। तो शुरू करते हैं। सबसे पहला है, जैसे पहले को तो क्या बोलते हैं, जैसे मान लो कोई चीज़ ये लिखी है, पहले एक नंबर पे जहाँ पे है, फिर जहाँ पे है, फिर जहाँ पे है, ठीक है। तो इस वाले को क्या बोलोगे आप? पहले इसको बोलोगे ना पहला, तो पहला तो हो गया हिंदी में, इंग्लिश में क्या बोलेंगे इसको? बोलेंगे F I R S T, first. First का मतलब होता है पहला, जहाँ उसको शॉर्टकट में आप लिख सकते हैं I S, first लिख दिया, वन लिख दिया और एस टी लिख दिया, ऐसे फर्स्ट लिखा जाता है। ये हो गया फर्स्ट, पहला। फिर है दूसरा, जैसे मान लो जे चीज़ हो गई, जे हो गई, जे हो गई। अब दूसरा कौन सा? जे हो तो पहला है, जे है दूसरे नंबर पे, तो उसको क्या हिंदी में तो दूसरा बोला जाता है, इंग्लिश में क्या बोला जाए इसका? बोला जाएगा second, S E C O N D, second बोला जाएगा। और आप ऐसे भी लिख सकते हैं टू एन डी, ठीक है, सेकंड। उसके बाद है थर्ड, ठीक है, जैसे एक कोई चीज़ यहाँ पे आ गई, जहाँ पे आ गई, जहाँ पे आ गई, जे पहला हो गया, जे दूसरा हो गया, जे कौन सी होगा, तीसरा हो गया। तीसरा तो हिंदी में तीसरा हो गया, इंग्लिश में क्या बोला जाएगा इसको? थर्ड बोला जाएगा, third, T H I R D, third. उसके बाद थर्ड आप इस तरह से भी लिख सकते हो, थ्री और आर डी लिख, थ्री और आर डी लिख दिया तो थर्ड हो गया। उसके बाद है फोर्थ, जैसे एक चीज़ हो गई, फिर दूसरी हो गई, तीसरी हो गई, चौथी हो गई, पांचवी हो गई। अब फोर्थ मतलब क्या होता है? चौथा, जो चौथे नंबर पे हो, तो कौन सा है जहाँ पर चौथे नंबर? ये पहले नंबर पे, ये दूसरे पे, ये तीसरे पे, ये चौथे पे, ये एक चौथे पे तो उसको क्या बोला जाता है? चौथा, ठीक है। और चौथे को बोला जाता है इंग्लिश में fourth, F O U R T H, fourth मतलब चौथा। तो फोर्थ को आप इस तरह से भी लिख सकते हो, फोर और टी एच, ठीक है। अगला है पांचवा, तो पांचवें नंबर पे चीज़ होगी उसको पांचवा बोला जाएगा। जैसे एक, फिर दूसरे नंबर पे, फिर तीसरे नंबर पे, चौथे नंबर पे, पांचवें नंबर पे और छठे नंबर पे। तो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, ये चीज़ जो है ये वाला ना इसको पांचवें नंबर पे हिंदी में बोला जाता है पांचवा और इंग्लिश में बोला जाता है fifth, F I F T H, fifth, ठीक है, इस तरह से। और इस तरह से लिख सकते हो आप फाइव और टी एच लिख दिया तो फिफ्थ हो गया। फिर आ गया सिक्स्थ यानी छठा, छठे नंबर पे कोई चीज़ होगी तो उसको बोल जैसे नंबर में एक, फिर दूसरे नंबर पे, तीसरे नंबर पे, चौथे नंबर पे, पाँचवें नंबर पे, छठे नंबर पे, सातवें नंबर पे। अब पहले नंबर पे कौन सी चीज़, जे है पहले नंबर पे, जे है दूसरे नंबर पे, जे है तीसरे नंबर पे, जे चौथे, जे पाँचवें और जे है छठे नंबर पे। कौन सी है? जे छठे नंबर पे है। तो हिंदी में इसको बोला जाता है छठा, या छठवां भी बोला जाता है, छठा भी बोल सकते हो आप, ठीक है। और इंग्लिश में बोला जाता है six, S I X T H, six, ठीक है। जहाँ आप सिक्स लिखने के लिए इस तरह से लिख सकते हो, सिक्स और टी एच लिख दिया, सिक्स बन गया, ठीक है। उसके बाद है सातवां। सातवां का मतलब होता है कोई चीज़ सातवें नंबर पे होगी, जैसे क्रम, क्रम में होगी ना, जैसे क्रम का मतलब क्या होता है, जैसे नंबर पे, जैसे एक दूसरे नंबर पे, तीसरे नंबर पे, चौथे नंबर पे, पाँचवें नंबर पे, छठे नंबर पे और सातवें नंबर पे और आठवें नंबर पे, ठीक, इस तरह से आठवें नंबर पे होगी। अब ये क्रम में है ना, जैसे ये चीज़ें और जैसे पहले जे है, उसके बाद जे है, उसके बाद जे, उसके बाद जे है, तो जब एक के बाद दूसरी चीज़ आती है उसको बोलते हैं क्रम, ठीक है, क्रमवाचक संख्या, क्योंकि क्रम में है ये सारी चीज़ें, पहले नंबर पे है, दूसरे नंबर पे है, तीसरे नंबर पे है। ऐसा नहीं कि जे पे जहाँ से पहले आ जाए, नहीं, पहले जे होगा, क्यों? क्योंकि क्रम में है। चौथे नंबर पे है, पाँचवें नंबर पे है, छठवें नंबर पे है, सातवें नंबर पे है, जे वाली है सातवां, तो उसको हिंदी में बोला जाता है सातवां, इंग्लिश में बोला जाता है seventh, S E V E N T H, seventh, seventh यानी सातवां, सेवन्थ आप इस तरह से भी लिख सकते हो, सेवन और टी एच सेवन्थ। अगला है आठवां। अब कोई चीज़ आठवें नंबर पे होगी उसको बोला जाएगा आठवां, जैसे एक पहले नंबर पे, दूसरे नंबर पे, तीसरे नंबर पे, चौथे नंबर पे, पाँचवें नंबर पे, छठे नंबर पे, सातवें नंबर पे, आठवें नंबर पे और नौवें नंबर पे। अब सबसे पहले क्रमवाचक संख्या होती है, जब जब चीज़ें क्रम में होती हैं उनको बोलते हैं क्रमवाचक संख्या। सबसे पहले, क्योंकि क्रम का मतलब होता है जो चीज़ पहले आएगी वो पहले आएगी, बाद नहीं। जैसे ये पहला है तो ये सबसे पहले आएगा, ये दूसरा है पहले के बाद दूसरा आएगा, ये तीसरा है, तीसरे दूसरे के बाद तीसरा आएगा, ये चौथा है, तीसरे के बाद चौथा आएगा, ये पांचवा है, चौथे के बाद पांचवा आएगा। इस तरह से चीज़ें होती हैं तो उनको क्रमवाचक बोला जाता है। अब होगी आठवें नंबर पर चीज़ होगी, उसको बोला जाएगा एट्थ। पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठे नंबर पे, सातवें नंबर पे और आठवें नंबर पे। जे वाली चीज़ आठवें नंबर पे है तो उसको हिंदी में बोला जाएगा आठवां और इंग्लिश में बोला जाता है eighth, E I G T H, eighth, ठीक है। और एट्थ आप इस तरह से लिख सकते हो, एट और टी एच लिख दिए, एट और टी एच लिख दिया तो एट्थ बन गया। इस तरह से जब कोई चीज़ नाइन्थ नंबर पे होगी तो उसको बोला जाएगा नौवां, जैसे पहले नंबर पे, दूसरे नंबर पे, तीसरे नंबर पे, चौथे नंबर पे, पाँचवें नंबर पे, छठे नंबर पे, सातवें नंबर पे और आठवें नंबर पे और नौवें नंबर पे और दसवें नंबर पे, ठीक है। ये चीज़ें होगी। सबसे पहला पहला नंबर, दूसरा, तीसरा, चौथा, पाँचवा, छठा, सातवां, आठवां और ये है नौवां नंबर। जे वाले नौवें नंबर पे तो हिंदी में बोला जाता है नौवां और न इंग्लिश में बोला जाता है N I N T H, ninth, ठीक है। या नाइन्थ आप इस तरह से भी लिख सकते हो, नाइन और टी एच नाइन्थ, ठीक।
अब है दसवां, तो कोई चीज़ दसवें नंबर पे होगी, जैसे जे है पहले नंबर पे, जे है दूसरे नंबर पे, जे है तीसरे नंबर पे, जे है चौथे, जे है पाँचवें, जे है छठे, जे है सातवें, जे है आठवें, जे है नौवें और जे है दसवें। कोई चीज़ दसवें नंबर पे होगी उसको बोला जाएगा दसवां। जैसे देखो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पाँचवा, छठवां, सातवां, आठवां, नौवां और दसवां। दसवां मतलब दसवें नंबर पे है, ये दसवां पहले नहीं आ सकता है जी जी दसवें नंबर पे, तो हिंदी में बोला जाएगा दसवां और इंग्लिश में बोला जाएगा tenth, T E N T H, tenth. और ऐसे भी आप लिख सकते हो टेन और टी एच, टेंथ हो जाता है। तो इस तरह से जब चीज़ें क्या होती है ऑर्डर में होती है, जैसे ऑर्डर का मतलब ऑर्डर, ऑर्डर जहाँ इसको आप हिंदी में बोला जाए तो ऐसे भी बोल सकते हो क्रम। जब चीज़ें क्रम में होती हैं, जैसे कि मैं बता देता हूँ आपको, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। अब देखो सबसे पहले जे आएगा, इसके बाद जे आएगा, इसके बाद जे आएगा, इसके बाद जे आएगा, इसके बाद जे आएगा। ऐसा नहीं कि पाँच पहले आ जाए चार बाद में आ जाए, ऐसा नहीं है। पाँच के बाद छः आएगा, इसके बाद छः बाद सात आएगा, सात के बाद आठ आएगा। जब चीज़ें एक के बाद दूसरी, दूसरी के बाद तीसरी आती है और क्रम में आती हैं, उनको क्या बोला जाता है, उनको बोला जाता है ऑर्डर। ऑर्डर। और जब इन्हीं नंबर को, जैसे जे क्या है, पहला है, दूसरा है, जे, क्योंकि जे पहला क्या है, सिंबल पहले का जे है ना, दूसरे का जे है, तीसरे का जे है, चौथे का जे है, पांचवें का जे है। तो इन जब देखो पहला तो जे ऑर्डर है, नंबर है, और ये नंबर है, जैसे पहला, दूसरा, तीसरा, जे इसका ना, नाम है, ये तीन इस तरह से लिखा जाता है, चार इस तरह से। और दूसरा क्या है, ऑर्डर में है चीज़, जैसे एक के बाद दूसरी आती है तो उनको क्या बोला जाता है, ordinal, ordinal numbers, numbers. Ordinal numbers क्या होते हैं, वो नंबर्स होते हैं जो किसी चीज़ को ऑर्डर को बताते हैं, क्रमवाचक संख्या होती है, यानी क्रम को बताने वाली संख्या को क्या बोलते हैं, क्रमवाचक संख्या बोलते हैं। सो, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने जरूर कुछ नया सीखा होगा। So thank you for watching, have a nice day.